ahilya, तुम अपनी अहम भूमिका ही नहीं निभा पाई। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry spirits में। Hungry spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ। तो ये बात गौतमा को हमने कहते सुना नए प्रोमो में, जिसमें वो ahilya को बोल रही है बहुत ही सारी बातें और ahilya रो रही है और गौतमा इस बात पे ज्यादा जोर देती है कि ahilya तुम अपनी भूमिका नहीं निभा पाई, अपनी अहम भूमिका में ही तुम असफल हो गई। चलिए इस पे चर्चा करते हैं, मगर पहले वही गुजारिश, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कृपया कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो ahilya और गौतमा में जो चल रहा है उसकी वजह हम जानते हैं कि वो द्वारका की वजह से चल रहा है, जो फूट की नीति द्वारका ने शुरू की है। मगर अगर कोई आपको ब्रेन वॉश करता है, आपके दिमाग में बातें डालता है, उसमें अकेले उसकी गलती नहीं होती है, आपकी भी बराबर गलती होती है। तो ये तो हो ही रहा है गौतमा के साथ। मगर जो गौतमा सामने देखती है कि जैसे खंडेराव और मल्हार राव होलकर में शस्त्र पूजा के टाइम पे बहस होती है, तो वो उस बहस का जिम्मेदार भी ahilya को ही मानती है। अब वो ahilya के ऊपर इल्जाम लगाना शुरू कर चुकी है, ahilya को टेस्ट करना शुरू कर चुकी है, ahilya को असफल घोषित करना शुरू कर चुकी है। वो ये कहती हुई नजर आती है दोस्तों कि तुम्हारी शिक्षा किस काम की, मतलब ये कि तुम्हें शिक्षा अगर लेनी थी तो तुम्हें सिर्फ खंडेराव के लिए लेनी थी, तुम्हारा राजपाट का जो तुमने सीखा है वो किस काम का कि तुम अपनी इस भूमिका में फेल हो गई। तो मुझे यहाँ पे बहुत ज्यादा अफसोस होता है ये कहते हुए कि अभी भी गौतमा ahilya की बातों को समझ ही नहीं पाई। जब ahilya ने शिक्षा ग्रहण की थी या जब ahilya ने राजपाट की बातें समझी थी, फिर किया भी था राजपाट, उसमें एक क्लियर विजन था ahilya का जो मल्हार राव होलकर समझते हैं। उसका विजन था समाज की भलाई, और समाज की भलाई के लिए ही उसने ये सब शिक्षा ग्रहण की, लोगों के लिए रास्ता, अ, खुला किया लड़कियों के लिए कि उनको भी शिक्षा मिल सकती है। फिर राजपाट समझा कि लड़कियों की बुद्धि जो है, बुद्धि बराबर होती है लड़कों के, और वो राजपाट भी संभाल सकती है। तो ये एग्जाम्पल सेट करना समाज के सामने उसका लक्ष्य था जो उसने किया, और उसने खुद को भी शिक्षित किया, खुद भी राजपाट की जो शिक्षा थी वो ग्रहण की। तो इसमें गौतमा अगर ये कहती है कि तुम्हारी शिक्षा किस काम की, तुम्हारा राजपाट का जो भी तुमने सीखा वो किस काम का, इससे सिर्फ ये लगता है कि गौतमा को शुरू से ये लग रहा था कि जो भी ahilya कर रही है वो सिर्फ और सिर्फ खंडेराव के लिए कर रही है, सिर्फ और सिर्फ खंडेराव को ही जीतने के लिए, खंडेराव का ही मार्गदर्शन करने के लिए कर रही है। तो यहाँ पे गौतमा बिल्कुल गलत है। गौतमा का ये कहना कि क-, खंडेराव को ध्यान में रखते हुए और ahilya को ये कहना कि तुम तो जो कर चुकी हो, जितने तुमने इतने इतने बड़े काम किए हैं, वो किसी साधारण स्त्री का काम नहीं है। यानी कि गौतमा ये मानती है कि ahilya ने जो किया है वो बहुत ही बड़ी चीज है, मगर वो मानती इसलिए ये है कि उसने ये सब खंडेराव के लिए ही किया होगा और अब खंडेराव सुधर नहीं रहा है, तो इसका मतलब है कि इसका सब कुछ वेस्ट है।
बड़ा अजीब लगता है सोच के कि जब गौतमा इन बातों को इस तरह से aahilya के सामने कहती है और जब वो ये भी कह देती कि जो सात साल पहले अपने मन में कटुता लेके गया था खंडेराव, वो तुम्हारा ही फर्ज था कि उसके मन से वो कटुता निकाल देना। कैसे कोई किसी के मन से किसी के लिए कटुता निकाल सकता है, ये गौतमा को नहीं समझ में आता। जब तक इंसान खुद अपने मन से पहली कोशिश नहीं करता है उस कटुता को निकालने के लिए, तब तक उसकी कोई भी मदद नहीं कर सकता है। अब यहाँ पे सवाल तो गौतमा की तरफ भी आता है कि अगर तुम्हें लगता है कि पत्नी धर्म इतना ज्यादा जो aahilya नहीं निभा पा रही है, अपने पति को नहीं समझा पा रही है कि अपने फादर के साथ रिलेशनशिप ठीक करे, तो आप भी कहाँ अपने पति को समझा पा रही हो? आप कहाँ मल्हार राव होलकर को टोक पा रही हो कि वो खंडेराव के साथ ऐसे बात ना करें? कहाँ आपने बाद में मल्हार राव से बात की जब दरबार में खंडेराव की बेइज्जती हुई थी, है ना, जब दरबार में दोनों के बीच में बहस हुई थी? हर बार आपने जो है अपने पति को नहीं, आपने अपने बेटे को समझा और बेटे की पत्नी को ही समझाया कि तुम अपने पति को सही राह पे लेके आओ। यहाँ पे भी मैं ऐसा नहीं कि ओपन माइंडेडली बात करती हूँ, यहाँ पे मैं ये भी मान के चलती हूँ कि मल्हार राव होलकर को वो सही समझ सकती है कि मेरा पति सही चल रहा है, मेरा बेटा गलत जा रहा है। तो सवाल फिर गौतमा पे ही आता है दोस्तों कि अगर वो ये सोचती है कि मेरा पति सही जा रहा है, बेटा गलत जा रहा है, तो उसका भी तो माँ बन के एक फर्ज बनता है ना कि बेटे को समझाए, ना कि बेटे की गलतियों के लिए बहू को जिम्मेदार ठहराए, जबकि बहू की कोई गलती ही नहीं है, वो घर में सबसे छोटी है। आप सब एक्सपीरियंस्ड हो, गौतमा, द्वारका, मल्हार राव, सब एक्सपीरियंस्ड हो, वो सबसे छोटी है जिसने इतने बड़े बड़े काम किए और आज आप उसी के कामों पे सवाल उठा रही हो कि तुम्हारे ये काम करने का फायदा ही क्या है जब तुम अपनी पत्नी भूमिका नहीं निभा पा रही। तो क्या उसने ये पत्नी बनने के लिए ये सब किया था? क्या पत्नी भूमिका निभाने के लिए शिक्षा ली थी? बिल्कुल गलत है। ऐसा होता तो वो शायद करती भी ना, क्योंकि पत्नी भूमिका तो जो गौतमा एक्सप्लेन करती है उसके लिए तो शिक्षा जरूरी ही नहीं है, उसके लिए तो राजपाट की जो, जो उसने नॉलेज ली है वो जरूरी ही नहीं है। तो ये सब चीजें कहती है, मगर एक चीज जो उसने उसमें पॉइंट किया है वो हम आगे एपिसोड देखेंगे, प्रोमो में भी पॉइंट ही हुआ है तो उसके ऊपर फिर बात भी कर सकते हैं कि उसने एक वो कमी की बात उसने की है गौतमा ने कि कोई तो कमी रही होगी, तो वो कमी की तरफ वो क्या इशारा कर रही है वो हमें समझना होगा। तो ये हम समझेंगे एपिसोड में, मगर प्रोमो को देख के बहुत ज्यादा दिल दुखा है कि किस तरह गौतमा जो है हर एक चीज के लिए aahilya को जिम्मेदार ठहरा रही है और उसको कह रही है कि जो भी तुमने अभी तक ग्रहण किया है वो तुम्हारा बिल्कुल वेस्ट है, अगर तुम खंडेराव को नहीं संभाल सकती हो। तो ये बहुत ही अलग साउंड करता है। इसमें सिर्फ ये साउंड करता है कि खंडेराव ह्यूमन बीइंग है और aahilya मशीन है।
जैसे वैक्यूम क्लीनर होते हैं, वो चीज़ें होती हैं जिनको जहाँ गंद दिखता है वो गंद साफ कर देते हैं। तो वो ahilya को तो इंसान समझ ही नहीं रही है गौतमा, उसको ये नहीं समझ में आ रहा है गौतमा को कि ahilya पत्नी है तो पति की भी जिम्मेदारी होती है पत्नी की तरफ, तो क्या वो निभा पा रहा है? क्या उसने कभी अपने बेटे को ये सवाल किया? नहीं किया। तो ये चीजें जो है गौतमा को समझनी पड़ेगी दोस्तों, क्योंकि बहुत ही रॉन्ग साउंड कर रही है गौतमा इस वक्त। बातों में आ रही है द्वारिका के, फिर बातों का गुस्सा जो है ahilya पे निकाल रही है और ahilya की बात को वो सुन नहीं रही है, और जो वो बोलती है ahilya उसको बीच में टोक के कहती नहीं नहीं तुम्हारा ये काम नहीं है, तुम इसमें फेल हो, तुम उसमें फेल हो, उसको बहुत ज़्यादा जजमेंट दे रही है। तो ये मुझे लगता है। बाकी आप मेरी बातों से सुन के और जो भी मैंने कहा है उसको लेके जो भी आपकी फीडबैक है आप comment सेक्शन में दे सकते हैं, और देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.